हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो रेडियंट कम्पिटिशन क्लासेस और आज हम लोग फिर देखेंगे यहाँ पर बीस अती महत्तपुर्ण बिज्ञान के प्रस्ण बिहार सचीवाला सहयक परिक्षा जोकी नुवंबर में निर्धारित है इसके आधार पर हम लोग अपने तैयारी को लगातार बहतर करते चलेंगे इसके लिए प्रते दीन मैं आप लोगों के समख्च 20 साइन्स के परस्ण और 20 मिसलियनेस टाइप यानि कि एक लाइव स्ट्र का आपके एकजाम में प्रस्ण लड़ेगा ये मुझे विस्वास है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अज का पहला सवाल जंग रहित लोहा बनाने में प्रियुक्त होने वाली महतरपुन धातु कौन सी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम यानि कि क्रोमियम धात का निर्मान करता है वो कौन सा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कारवन यानि कि कारवन एक ऐसा तक तो है जो सरवाधिक योगिक का निर्मान करता है ये अपनी महतरपुन इस तरह के परस्ण लगातार पड़िछा में शपते आएं नेक्स्ट देखेगा कि कार ग्रेफिन यानि कारवन का दूई आयामी अपरूप का नाम ग्रेफिन है उसके बाद देखेगा चौथा नंबर का सवाल पैंसिल का लेड किस से बना होता है तो इसका राइट आंसर होगा ग्रेफाइट से बना होता है पैंसिल का लेड ग्रेफाइट से बना होता है नेक्स देखेगा पांच नमबर का सवाल देखेगा कारवन की मात्रा अधिकतम किस परकार के लोहे में होती है तो इसका राइट आंसर होगा धलवा लोहा में या धलवा लोहा में कारवन की मात्रा अधिकतम होती है तो नेक्स्ट कोश्चन देखेगा छठा नमबर का छठा नमबर का सवाल है कि सुस्क बर्फ किसे कहा जाता है बार बार परिच्छा में छपने वाल ये परश्ण है कि सूखी बर्फ या सुस्क बर्फ किसे कहा जाता है तो इसका राइट आंसर होगा धोस कारवन डाय उकसाइड को नेक्स देखेगा साथ नमबर में हाइडोजन को जलाने से क्या बनेगा राइट आंसर है पानी बनेगा हाइडोजन को जलाने से पानी बनता है उसके बाद देखेगा आठ नमर का सवाल कि भारी जल का सुत्र क्या होता है तो राइट आंसर हो जाएगा भारी जल का सुत्र D2O होता है यानि कि D2O जिसका खोज यूरे ने किया था ये भी आप याद रखिएगा भारी जल का सुत्र D2O होता है और इसका खोज यूरे ने किया था और 9 नमबर का सवाल देखे भारी जल का अनुभार कितना होता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसका अनुभार 20 होता है अगला सवाल देखेगा दस नंबर का सवाल दस नंबर कारा के पानी की अस्थाई का ठोड़ता किसके कारण होता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केलसियम और मैगनेसि के कलोराइड एभां सलफेट के कारण जो है ये पानी की अस्थाई का ठोड़ता होती है उसके बाद देखे अगला नमबर का सवाल ग्यारर नमबर में देखेगा पानी का पी अचमान कितना होता है तो राइट आंसरोंगा सुध जो पानी होता उसका पीअचमान साथ होता है पानी का सुधतम रूप क्या होता है तो इसका राइट आंसर होगा पानी का सुधतम रूप वर्सा का पानी होता है यानि पानी का सुधतम रूप वर्सा का पानी होता है नेक्स देखेगा असुध जल से बरी मात्रा में पेर जल तयार कैसे किया जाता है तो इसका राइट आं यानि असुद्ध जल से बड़ी मात्रा में बेजल बनाने के लिए निरलवनी करन प्रकडिया अपनाई जाती है उसके बाद देखेगा 14 नमबर का सवाल कौन सी गैस पानी के पीने के पानी को सुद्ध करने के लिए प्रयोग मिलाई जाती है तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा कलोरीन यानि कलोरीन गैस का प्रयोग जो है सुद्ध पानी को सुद्ध करने में कलोरीन गैस का प्रयोग किया जाता है खास करके आप देखेंगे कि जो घरों पे टंकी लगा होता है उसमें क्लोरीन गास डाल दी जाते हैं जिसके वज़से पाने सुद्ध हो जाती है शमुद्री जल को सुद्ध जल में किस परक्रिया द्वारा बदला जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्करम परासरन द्वारा यानि उत्करम परासरन द्वारा जो है ये तयार किया जाता है समुद्री जल को सुद्ध जल में नेक्स्ट देखेगा फिटकरी गंदे पानी को फिटकरी गंदे पानी को जो है किस परकिरिया द्वारा स्वच्छे करती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असकंदन द्वारा यानि फिटकरी गंदे पानी को असकंदन परकिरिया द्वारा स्वच्छे करती है नेक्स्ट देखेगा 17 नमर का सवाल वनस्पती तेल से वनस्पती जी बनाने में परीप्त होने वाली गैस का क्या नाम है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइट्रोजन है उसके बाद देखेगा 18 नमबर का सवाल बनस्पती तेलों के हाइटोजनी करण के लिए किस उत्पेरड़क का परियूग किया जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नीकिल का परियूग किया जाता है हाइडोजनी करण में निकल उत्पे रड़क के याद रखिएगा उसके बाद देखें 19 तंबर का सवाल है कि वाईयो मंडल में नाइटोजन की मात्रा कितनी होती है तो इसका राई टांसर क्या हो जाएगा 78.030% होती है उसके बाद गोताखोरों के सांस लेने संबंधी किडिया में उपयोग की जाने वाली गैस है कौन सी है तो इसका राई टांसर हो जाएगा आकसीजन और हीलियम यानि गोताखोर जो है सांस लेने के लिए आकसीजन और हीलियम के मिसरन का प्रयोग करता है तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में मातरब 6 मिनट में 20 प्रसनों को देख लिए यदि आपको वीडियो अच्छा लगे या आपके लिए यूजफूल हो तो निश्चित रूप से आप लाइक, सेर और कॉमेंट जरूर किज़ेगा और यदि आप मिसलियनेस 20 प्रसन लेना चाहते हैं तो प्रतिदीन 8 वज़े आप लाइव सोसे हमारा जरूर जुड़िएगा वहाँ डिस्कसन के साथ आपको 20 प्रसन प्रवाइट किये जाते हैं तो इस परकार 20 प्लस 20 चालिस प्रसन प्रतिदीन हमारे चैनल से आप प्राप्ते कर सकते हैं और ये निश्चित रूप से पड़िक्छो पयोगी प्रसन होगा तो बस आज के वीडियो में इतना ही धन्नवाद